Hi everyone, welcome to Abhimanyu IAS. My name is Rohit Garcha and this series is called To the Point. अब हम साल में काफ़ी आगे बढ़ चुके हैं और प्रीलिम्स भी जो है वो आने ही वाला है। अब तक आपको पता लग गया होगा कि ये एक ऐसी सीरीज़ है जहां पे हम लोग Current Affairs को डिस्कस करते हैं बहुत ही To the Point तरीके से, बहुत ही प्रिसाइज तरीके से आपके Current Affairs for your prelims examination. तो इस वीडियो को अगर आप बहुत टाइम से फॉलो कर रहे हो और अभी कुछ वक्त में प्रीलिम्स आने भी वाला है, आप देखेंगे कि इस सीरीज से आपको कुछ सवाल जो हैं उसके अंदर आते हुए दिखेंगे, क्योंकि इस सीरीज के अंदर हम टॉपिक्स ही ऐसे क्यूरेट करते हैं, ऐसे टॉपिक्स को पिक किया जाता है out of all the current affairs जिनके अंदर प्रीलिम्स के अंदर सवाल आने के चांसेस थोड़े ज़्यादा होते हैं, राइट। इन केस अगर इस सीरीज के अंदर, क्योंकि ये एक फ्री सीरीज है, यूट्यूब पे हम डालते हैं इसको free of cost for everybody's benefit, इस सीरीज के अंदर अगर शायद कुछ मिस हो जाए तो there is this current affair series which is already already going on. It's a current affairs course basically for pre as well as mains. हम सबको पता है कि मेंस के अंदर ज्यादा मार्क्स स्कोर करने का एक सीधा साधा एक शॉर्टकट तरीका है कि आप करंट रेलिवेंस के साथ में अगर आंसर लिखते हो तो आपके मार्क्स जो हैं उसमें ज्यादा आते हैं, राइट। सो ये कोर्स आपको इस चीज के लिए पूरी तरह हेल्प करता है। ना ही सिर्फ आपके Current Affairs होलिस्टिकली कवर हो जाते हैं from multiple sources, on the other hand आप उनको रेलिवेंस के साथ में उनको रिलेट करके अपने जीएस के आंसर्स में भी यूज कर सकते हो, आप एसे में भी यूज कर सकते हो। बेसिकली ये आपको एनेबल करता है Current Affairs को ग्लाइड करने के लिए। एक जो मॉड्यूल है Current Affairs जिससे लोग डरते हैं, वो आपकी स्ट्रेंथ बन सकती है, right, through this particular course. और ये जो है अवेलेबल है both offline and online format में। इसका जो है आपको सेवन डेज का फ्री ट्रायल भी मिलता है, तो आपको सात दिन का फ्री ट्रायल भी मिलता है इस पर्टिकुलर कोर्स के लिए। और जब आप सात दिन का फ्री ट्रायल ले लेंगे आप, आप उसके बाद में आप डिसाइड कर सकते हैं कि ये कोर्स वर्थ it है नहीं है, है ना। कोई ज़्यादा महंगा कोर्स भी नहीं है, लेकिन आपको पूरे साल के लिए Current Affairs की छुट्टी कर देगा, है ना। आपको इधर उधर भागने की जरूरत नहीं है, परेशान होने की जरूरत नहीं है। लास्ट क्लास में जाके वैसे जैसे आजकल स्टूडेंट्स परेशान होंगे कि यार ये डॉक्यूमेंट भी पढ़ लें, वो डॉक्यूमेंट भी पढ़ लें, है ना। तो ये जो पर्टिकुलर कोर्स है ये आपकी टेंशन उसको दूर कर देगा, प्लस आपके मेंस में मार्क्स जो है इंक्रीज करवाएगा। प्री का तो ये बल्ले बल्ले करवाई देगा आपकी, राइट। थ्री प्रॉन्ग स्ट्रेटेजी है इसके अंदर, ये हम कभी फिर बात करते हैं। अभी हम चलते हैं आज के टॉपिक पे, बेसिकली जिसके लिए ये सीरीज बनी है, right. This is Food Street Project, right. थोड़ा सा कल्चरल का सिग्निफिकेंस देखते हैं कि वाई this particular scheme, है ना, ये प्रोजेक्ट क्या है। अभी हुआ क्या है कि रिसेंटली जो हमारे union minister of health and family welfare हैं, उन्होंने ना रिव्यू किया था इस प्रोजेक्ट को, Food Street Project. क्या करता है Food Street Project? आपको समझ में आ रहा होगा, फूड स्ट्रीट जिसको हम खाऊ गली टाइप बोलते हैं ना, एक ऐसी स्ट्रीट जहां पे खाने पीने का सामान मिल रहा है, स्ट्रीट फूड मिल रहा है, राइट।
क्या करना है इन्होंने इस प्रोजेक्ट के अंदर? 100 healthy and hygienic food streets across the country ये बनानी है, ठीक है। ये प्रोजेक्ट है कि हम हेल्दी फूड स्ट्रीट्स इसको डेवलप करेंगे with best practices and the standards by FSSAI, food safety and standards authority of India के हिसाब से जो स्टैंडर्ड्स हैं, जो गाइडलाइंस हैं, उनको फॉलो करते हुए हम 100 healthy and hygienic food streets को अक्रॉस द कंट्री बनाने वाले हैं। यार इसको ना आगे जाने से पहले कि कौन कर रहा है, कैसे कर रहा है, बस बहुत ब्रीफ में हम ये समझते हैं कि जो फूड स्ट्रीट्स हैं, है ना, और स्ट्रीट फूड है जिसके अंदर जो वहां पे फूड स्ट्रीट्स के अंदर स्ट्रीट फूड मिल रहा है, ये हमारे कल्चरल सिग्निफिकेंस में बहुत ज्यादा है। वाई? आपके घर पे कोई भी आता है, कहीं पे भी आप कहीं घूमने जा रहे हो, किसी को आप अपना शहर दिखाना चाह रहे हो, आप जितनी मर्जी सीनिक ब्यूटी दिखाते रहे, लास्ट में जाके जो तसल्ली है वो फूड पे ही होती है, right. Food is that art जिसको आप खाते हो and it becomes you. What I mean to say is, जैसे आप बचपन में छोटे थे, अब आप बड़े हो गए हो, ये ट्रांजिशन कैसे आई, how did your mass increase, है ना, आपकी बॉडी में वेट इंक्रीज कैसे हुआ, it is the food that you eat. तो फूड की बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंस है हम, हम सबके साथ में, है ना। It's, it's the thing of survival and it's the thing of art, how you cook food, है ना, और उसके अंदर आप कौन से फ्लेवर डालोगे। और India is the land of spices, है ना, हमारे पास मसाले भी बहुत हैं, हमारे पास चटोरे लोग भी बहुत हैं। इस वजह से ये जो पर्टिकुलर प्रोजेक्ट है ये थोड़ा सा हटके इंपॉर्टेंट हो जाता है, है ना, कि हम कैसे, क्योंकि अब जीप तो कंट्रोल में करने से रहे हम सबकी, लेकिन फिर भी हम कैसे हाइजीन को इंटीग्रेट करें स्ट्रीट फूड के अंदर, तो ये कुछ मॉडल फूड स्ट्रीट्स की तरह भी काम करेगा आपके लिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं इसके अंदर कि ये क्या करेगा, कौन कर रहा है, है ना। अभी Union Minister of Health and Family Welfare ने रिव्यू किया, that means उसी मिनिस्ट्री के अंडर भी है ये, ठीक है। तो ये Ministry of Health and Family Welfare के अंडर का ही एक प्रोजेक्ट है, जिसके प्रोजेक्ट का नाम है Food Street Project. एक तो जो सीधा सीधा सवाल आ सकता है वो यही है कि Food Street Project, है ना, has, has been implemented by या is implement by the nodal agency, question mark कौन सी, तो उसके अंदर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। इसके अंदर जो है Ministry of Housing and Urban Affairs की कोलैबोरेशन भी है, और भी कोलैबोरेशंस हैं इसके अंदर, है ना, जैसे फॉर एग्जांपल FSSAI की। लेकिन इसकी जो नोडल एजेंसी है जिसका ये प्रोजेक्ट है, that is Ministry of Health and Family Welfare. एक सवाल तो ये बनेगा यहाँ पे सीधा सीधा। चलिए आगे चलते हैं। क्या है ये, किसके थ्रू होगा? The National Health Mission, Mission NHM of the Ministry of Health and Family Welfare will provide assistance of rupees one crore. यहाँ पे फिगर भी इंपॉर्टेंट है, वन करोड़ की जगह वो टेन करोड़ कर सकते हैं, है ना, और पढ़ने में ज्यादा नहीं लगेगा कि यार अच्छा इतना डिफरेंस, लेकिन टेन टाइम्स है वो जो जिन्होंने देना है, इन्होंने एक करोड़ देना है, वो टेन टाइम्स होगा टेन करोड़। मतलब इस तरीके से सवाल घुमाया जा सकता है। कितनी की असिस्टेंस प्रोवाइड करेंगे? One crore per food street as a pilot project to support hundred such food streets at different location across the country to operationalize the food streets. ठीक है, और ग्रांट किसके थ्रू होगी, उसमें ऊपर भी लिख दिया, routed through NHM, National Health Mission, in the ratio of 60-40 और 90-10, है ना, 60-40 in all the states and 90-10 in the special category states, है ना। और एनईआर, अ, जो स्टेट्स है, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन की जो स्टेट्स हैं वो, है ना, और हिली, हिली एरियाज की जो स्टेट्स हैं उनके अंदर हम 90-10 के अंदर, और वैसे बाकियों के अंदर 60-40, with the condition that branding of these food streets will be done as per FSSAI guidelines, ठीक है, इनकी गाइडलाइंस के थ्रू होगा। वो गाइडलाइंस आपको दिख भी जाएंगे अभी थोड़ी सी, यहाँ देखते हैं। Financial assistance would be provided for activities such as, ठीक है, क्या किसके अंदर फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड होगी? The provision of safe drinking water, hand washing, toilet facilities, tiled flooring of common areas जहां बैठ के खाना है, appropriate liquid and solid waste disposal, provision of dustbins, using billboards, facade preparation, मतलब कि दिखता कैसे है, फसाड मींस दिखता कैसे है, फे-, फेस कैसा है उसका, है ना, and signage of permanent nature, common storage space, lighting, specialized, specialized carts for specific type of trades, branding etcetera. इन सब चीज़ों के लिए, मतलब कि ये एक ऐसी जगह होगी जहां पे आप अगर आपके कोई शहर में आया तो आप यहाँ लेके जाना चाहोगे कि आ जाओ वहां जाके गोलगप्पे खा के आते हैं या वहां जाके ये करके आते हैं, राइट। तो आपको specialised, specialised carts, flooring area के अंदर आपको टाइल्स मिलेंगी, इस टाइप की चीजें हैं इसके अंदर, है ना। तो इस सब चीजों के लिए आपको जो है रुपीज 1 करोड़ की जो वो ग्रांट है वो आएगी इस पर्टिकुलर उसके लिए, है ना। The initiative will be implemented through NHM in convergence with Ministry of Housing and Urban Affairs, apart from FSSAI's technical support. Technical support का मतलब ये हो गया कि हम, अ, किस तरीके से वेस्ट, अ, मैनेज करें यहाँ पे, फूड सेफ्टी स्टैंडर्ड्स क्या होने चाहिए। अ, फॉर एग्जांपल उनकी गाइडलाइंस यहाँ तक बताती हैं कि आपको काउंटर किस चीज़ से कितनी बार क्लीन करना है, ठीक है। अगर आप ऑयल, अ, फ्राइंग के लिए ऑयल यूज़ कर रहे हैं तो ऑयल को रिप्लेस कितनी देर में करना है, कितना टेम्परेचर अगर ऑयल ने सस्टेन कर लिया तो उसके बाद उसको चेंज करना पड़ेगा आपको, है ना, अ, इस टाइप की चीज़ें। और ऑयल डिस्पोजल टाइप, जिसे अगर कोई चीज़ फ्राई हो रही है तो ये सारी चीज़ें इसकी टेक्निकल सपोर्ट में एफएसएसएआई की उसमें टेक्निकल सपोर्ट में ये चीज़ें फॉल करती हैं। नीड एंड सिग्निफिकेंस थोड़ा सा देख लेते हैं इसको, हालांकि ये मेंस का पार्ट ज़्यादा बनता है, प्री में इसका कुछ ज़्यादा पूछा नहीं जाएगा। Street food has been an integral part of the Indian food culture and has played an immense role in sustaining and shaping the Indian food economy. Of course, food, uh, कहा जाता है कि इसे आम भाषा में कहते हैं कि, अ, फूड बिजनेस एक ऐसा बिजनेस जिसके अंदर मंदी नहीं आती। आप जितना भी अगर आपका जितनी लागत है आप उतना तो कमा के घर लेके जाते ही जाते हो, आपका घाटा नहीं होता, ऐसा माना जाता है, राइट। अब I have not read any paper across it, but ये चीज़ मुझे ऑब्जर्वेशन के थ्रू थोड़ी सी वैलिड लगती है कि हाँ, क्योंकि इसमें लागत कम होती है, उसके बाद में आप इसके अंदर वैल्यू एडिशन करते हो और फूड इंडस्ट्री के अंदर वैल्यू एडिशन बहुत ज़्यादा हो जाती है। What I mean to say is कि अगर आप टमाटर जैसे राइट नाउ बीस पच्चीस रुपये या तीस रुपये किलो टमाटर आप खरीद रहे हो, उसका अगर आप सूप बनाओगे तो एक जो सूप का कप है वो लगभग आपका पचास से सौ रुपये का बिक सकता है on the streets as well, right. और उसमें वैल्यू एडिशन होती है and this is the profit margin. और वैल्यू एडिशन करते हो, थोड़ी सी इनपुट कॉस्ट लगती है, सिलेंडर ये वो, है ना। चलिए, therefore the aim of this project is to encourage safe and healthy food practices among food businesses and community members, thus reducing foodborne illness and improving overall health outcomes, right? अभी जैसे बरसात का मौसम आएगा थोड़े टाइम में, तो आपको ना फूड रिलेटेड इलनेस देखने को थोड़ी ज़्यादा मिलती है, राइट। अभी गर्म, जब ज़्यादा गर्मी पड़ेगी उसके बाद फूड स्पॉइलेज की प्रॉब्लम भी ज़्यादा होती है, लेकिन वो रीहीट करके बेच देते हैं, तो ये बेस्ट प्रैक्टिसेस नहीं है, राइट। तो इसके लिए it will encourage safe and healthy food practices. और इससे रिलेटेड कौन-कौन से इनिशिएटिव्स हैं, आप एक स्क्रीनशॉट लेके इसको पढ़ सकते हैं। ये कोई ज़्यादा, अ, मतलब डिटेल में यहाँ पे नहीं मेंशन्ड है, इसके ऊपर अपने लेवल पे ज़रूर आप एक बार रिसर्च मारिए। This is how you prepare for UPSC basically, right? And that is all for today. हमने Food Street Project, राइट, इसके बारे में बात करी है, which is a project under Ministry of Health and Family Welfare, right? Thank you so much for watching. My name is Rohit Garcha and this series is called To the Point.